आप सुन रहे हैं daastaan e khauf अनूप के साथ। नमस्कार दोस्तों, कहानियां दी अनटोल्ड आपका स्वागत करता है। आज मैं आपके साथ इस कहानी के माध्यम से सच्ची डरावनी भूतहा घटना शेयर करने जा रहा हूँ, जो मेरे पुराने दोस्त ने मुझे बताई है और उसके कहने पर ही आज ये सच्ची घटना आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। यह भूतहा कहानी उस शापित नागिन पिशाच के बारे में है जो ज़मीन में गड़े प्राचीन खजाने की रक्षा करने के लिए रखी गई है और कई हजारों सालों से उसे पिशाच योनि से मुक्ति नहीं मिली और शायद वो आज भी उसी जगह पे है। तो मेरे दोस्तों, डर, खौफ और सच्चाई से भरी इस सच्ची डरावनी कहानी को अंत तक सुनिए। मेरा नाम चंदन है। मैं एक सरकारी बैंक में कैशियर के पद पर काम करता हूँ। ये उस वक्त की बात है जब बुरानगर गांव में नई बैंक शाखा खुलने की वजह से मेरा तबादला वहीं हुआ था। मैं शुरुआत में रहने की व्यवस्था न होने के कारण अकेले ही बुरानगर में आया था। शाम को छुट्टी होने के बाद किराए पर घर ढूंढने के लिए मैं गांव के सरपंच जी से मिला और उनसे बातचीत हुई। उन्होंने बताया कि उनके पास तो कोई घर खाली नहीं है जिसे वह किराए पर दे सके। सरपंच जी ने मुझे कुंतन नाम के मारवाड़ी के बंगलों का पता दिया। मैं उस मारवाड़ी से जाके मिला। उनसे कहा कि कुंतन भाई, मेरे परिवार में बूढ़े माँ बाप, मेरी गर्भवती बीवी और मैं, कुल मिला के 5 लोग हैं। हमें रहने के लिए किराए पर घर चाहिए और मेरी नौकरी भी सरकारी है, तो आपको किराया भी समय पर दे दिया करूँगा। उन्होंने कहा कि उनके पास एक पुरानी हवेली है जो बहुत सालों से वीरान पड़ी है। मैंने कहा, कुंतन भाई, मुझे परिवार के साथ रहना है, खानदान के साथ नहीं। वह बोले कि मेरे पास अब यही खाली जगह है जो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। तुम भले आदमी लगते हो तो तुम्हें मैं ये हवेली थोड़े से ही किराए पर दे दूंगा। मेरे पास समय कम था, इसलिए मैंने उस हवेली के लिए हाँ कर दिया। और करता भी क्या, बैंक मैनेजर ने मुझे जल्द से जल्द नया ठिकाना ढूंढने के लिए कहा था, क्योंकि मैं रात को बैंक में ही सोता था और फिर परिवार को तो भी लाना था। मैंने अगले ही दिन पिताजी को फ़ोन करके बोला कि मैंने एक पुरानी हवेली किराए पर ले ली है, आने वाले 2 दिनों में आप लोग सब बुरानगर आ जाओ। अगले ही दिन मैनेजर से आधे दिन की छुट्टी लेकर कुंतन भाई से हवेली की चाबी ली और उनकी पहचान का ही एक मजदूर लेकर साफ सफाई करने हवेली जा पहुंचा।
जब मैंने हवेली का मेन गेट खोला तब मुझे एक अजीब नज़ारा दिखा। हवेली के आंगन और बगीचे में जगह जगह किसी ने बड़े बड़े गड्ढे खोदे हुए थे, जैसे कि कोई जमीन में कुछ ढूंढ रहा है। और गड्ढे के बाजू में तांत्रिक पूजा विधि का सामान था और सबसे विचित्र चीज थी गेहूं के आटे से बना हुआ नाग, जो हर गड्ढे के पास रखा हुआ था। उस मजदूर को मैंने सब गड्ढे भरकर उस सामान को कचरे में फेंकने को कह दिया और मैं हवेली के कमरे देखने लगा। हवेली में कुल मिला के 16 बड़े बड़े कमरे थे और एक रसोई घर। तो मैंने सबसे पहले पहला कमरा खोला तो मुझे दिखा कि फर्श पर बहुत सारे सांपों की केंचुलियां और वहीं गेहूं के आटे से बने हुए नाग थे। रसोई छोड़ के सभी कमरों का यही हाल था। उस कमरे को साफ करते करते मुझे बहुत रात हो गई थी। फिर भी रात को बैंक जाते जाते घर के मालिक को देखा तो मैंने उसे सब बताया। वह बोला कि किसी बच्चे या पियक्कड़ गांव वालों ने अंदर घुसकर कुछ शरारत की होगी। उसने यह कहकर मेरी बात को टाल दिया, पर मेरा मन मुझे कुछ और ही संकेत दे रहा था। पर करता भी क्या, और कोई घर भी तो नहीं मिल रहा था। अगले ही दिन रविवार था। मेरा परिवार बुरानगर आने वाला था। सुबह मैंने बस स्टॉप से परिवार को सामान सहित उस हवेली पर ले गया। उस हवेली में हमारी पहली रात थी। सभी ने बहुत दिनों बाद एक साथ खाना खाया था। सब बहुत खुश थे। खाना होने के बाद माँ और पिताजी उनके कमरे में चले गए। मध्य रात्रि में पिताजी को नींद नहीं आ रही थी तो पिताजी आंगन में टहलने लगे। टहलते वक्त अचानक से बिजली चली गई। फिर उन्हें एक स्त्री की आवाज सुनाई दी।
श्यामलाल, श्यामलाल, अरे ओ श्यामलाल, तुम मुझे सिर्फ एक बलि दे दो और पूरा सोना तुम्हारा होगा। सिर्फ एक बलि और तुम सोने के भंडार के स्वामी बन जाओगे।
ये आवाज उन्हें बार बार सुनाई देने लगी। वे डर के मारे बौखला गए और इधर उधर नजर घुमाने लगे। और फिर वह सामने आई। उसकी आंखें लाल थी, माथे पर नाग का चिन्ह था। उसने हरे रंग की चमकने वाली साड़ी पहनी थी। ये भयंकर मंजर देखकर पिताजी बेहोश हो गए। फिर सुबह जब माँ ने उन्हें देखा तो जोर जोर से आवाज देके हम सबको बुलाया। हमने पिताजी को बेडरूम में लिटा दिया। कुछ समय बाद पिताजी को होश आया। उन्होंने जो हुआ सब बताया। माँ के चेहरे का तो रंग ही उड़ गया।
बाद में मैं ऑफिस चला गया। पूरा दिन मेरे मन में शुरुआत से देखी और पिताजी के द्वारा बताई गई सभी बातें एक के बाद एक दस्तक दे रही थी। मैं शाम को जब घर आया तो सब कुछ नॉर्मल था। पिताजी रेडियो पर पुराने गाने सुन रहे थे। सास बहू रसोई घर में गप्पे लड़ाते हुए खाना पका रही थी। फिर मैं भी रात की घटना को पिताजी का वहम मान के भूल गया, पर मुसीबत तो अब आने वाली थी। रात को जब सब खाना खाकर सो गए तब सभी कमरों के फर्श के नीचे कुछ भारी वजन वाली चीज सरकने की आवाज आने लगी। लग रहा था कि कोई बड़ी भारी चीज जमीन के अंदर इधर उधर सरक रहा हो। हम सभी डर के आंगन में इकट्ठा हो गए थे। कुछ समय बाद जब वह आवाज आनी बंद हो गई, फिर हम सब कमरे के अंदर गए और सबने एक ही कमरे में रात बिताई, पर किसी को नींद नहीं आई। सुबह माँ और पिताजी गांव में कोई तंत्र मंत्र वाले बाबा को तलाशने लगे और खुशकिस्मती से उन्हें बजरंगबली के मंदिर में साधु मिले। उन्हें जब पिताजी ने अब तक की पूरी दुर्घटना की सच्चाई बताई, तब बाबा बोले कि उस हवेली में एक नागिन का पिशाच है और उसे पिशाच योनि से मुक्ति चाहिए, पर उसे वह तभी मिल सकती है जब तुम नागिन को उस खजाने की रखवाली से आज़ाद कर दो, और ये तभी मुमकिन है जब तुम उसे एक इंसान की बलि चढ़ाओ। फिर वह खजाना तुम्हारे हवाले करके उसे पिशाच योनि से मुक्ति होगी। जब तक तुम उस हवेली में रहोगे तब तक वह तुमसे पूछती रहेगी और हो सकता है अपनी बात मनवाने के लिए वह तुम्हारे परिवार को नुकसान भी पहुंचाए। माँ ने जमीन के नीचे आने वाली आवाज़ों के बारे में पूछा। साधु महाराज बोले कि नागिन खजाना एक जगह नहीं रख सकती, क्योंकि उसे तांत्रिक और मंत्रिकों का भय रहता है। वह खजाने के साथ उसे कैद कर सकते हैं, फिर उसे कभी मुक्ति नहीं मिलेगी। वह पिशाच नागिन बहुत ही शक्तिशाली है, वहीं खजाने को जमीन के अंदर सरकाते हुए जगह बदलती रहेगी। फिर बिना बोले ही साधु बाबा ने परिवार की रक्षा के लिए अभिमंत्रित की हुई 4 अंगूठियां दी और वह हवेली छोड़ने की सलाह भी दी। माँ ने मेरे घर के अंदर कदम रखते ही मुझे अंगूठी पहनने को दी। फिर उसी रात उस नागिन ने मुझे भी खजाने के नाम से ललचाया। जब मैं रात को बाथरूम करके लौट रहा था तब उसने मुझे पीछे से आवाज दी।
चंदन, चंदन, मुझे सिर्फ एक बलि दे दो और पूरा सोना तुम्हारा। तुम्हें अपनी पूरी जिंदगी किसी की गुलामी करने की ज़रूरत नहीं।
बस सिर्फ एक बलि दे दो और पूरा खजाना तुम्हारा।
उसकी आवाज़ से वह गुस्से में लग रही थी और वह मुझे शायद मार भी देती, पर मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा और साधु महाराज की अंगूठी जिस पर हनुमान जी का आशीर्वाद था वह मेरे पास ही थी, इसलिए वह मुझे हानि नहीं पहुंचा सकी। और अगले ही दिन बढ़िया किस्मत से मुझे नज़दीक के गांव में दूसरा घर मिल गया और अब मैं मेरे परिवार के साथ वहां पे रहता हूं और मेरी गर्भवती बीवी को लड़का हुआ है। दोस्तों, ये सच्ची घटना पर आधारित नागिन पिशाच की कहानी आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप और आपके परिवार सब कुशल मंगल होंगे। आज की कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको किस तरह की कहानियाँ पसंद है। हम अपने श्रोताओं को कभी निराश नहीं होने देना चाहते। आप लोग हमारे चैनल पे विजिट तो ज़रूर करते हैं, लेकिन आप पूरी कहानी नहीं सुनते और ना ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। अगर आप थोड़ा सा समय देकर हमें बताएं कि आपको किस तरह की कहानियाँ पसंद है तो हमें बेहद खुशी होगी। तो बिना विलंब किए चलिए कहानी को शुरू करते हैं। बिहार प्रांत के सीतामढ़ी जिले का एक गांव था सिमरा, जहां पंडित परिवार से ताल्लुक रखने वाले ओमकार उपाध्याय उन दिनों बहुत परेशान थे अपनी बेटी मधु को लेकर। यथा नाम तथा काम, मधु खूबसूरत सर्वगुण संपन्न बालिका थी। पंडित पंडिताइन उसे बेइंतहा मोहब्बत करते थे, मगर भाग्य को कौन टाले। आज वह विधवा निसहाय थी और एक नहीं दो बार विधवा हुई। शादियां धूमधाम से संपन्न हुई थी। अपने अपने सुहाग रात के ही दिन दोनों मारे गए। गुड़िया की तरह लगने वाली मधु अब बेजान भूत की तरह दिखती थी। पंडित जी जब उसे देखते हैं उन्हें ऐसा प्रतीत होता है उनके स्नायु फट जाएंगे। वे और रुके तो बेटी की व्यथा मार ही डालेगी। उन्हें अपने घर के सामने आम वृक्ष के नीचे अभी वह चारपाई बिछाए ही रहे थे कि दूसरे गांव का आदमी बेचन आया और उनसे बोला, पाँव लगत है पांडे जी, एक बात कहूँ, बुरा तो नहीं मानोगे?
मैंने कभी तेरी बात का बुरा माना है क्या? कह, क्या बात है?
मैं मधु बिटिया की शादी के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। इतनी कम उम्र में विधवा और सामने पहाड़ जैसी जिंदगी।
कहीं लड़का देखा है?
देखा है ना, कालूपुर के द्विवेदी जी का लड़का है। पर
पर क्या, बोलो तो।
1 लाख नगद और 5 तोले सोना मांग रहे हैं,
चल दिया।
पांडे जी ने कहा। और मधु की शादी कालूपुर में तय हो गई। बारात पांडे जी के दरवाजे धूमधाम से आई और सुशील मधु प्रणय सूत्र बंधन में बंध गए। आज सुशील और मधु की सुहाग रात थी। अर्धरात्रि का समय हो चुका था। सुशील देखा घर की औरतें मर्द सब सो गए हैं। वह ऊपरी मंजिल पे सीढ़ियां चढ़ते अपनी दुल्हन मधु के कमरे के पास पहुंचा। कमरे से एक विचित्र बदबू का उसने आभास किया। उस कमरे में एक खिड़की थी जो खुली थी। उससे झांका और उसे लगा सैकड़ों बिच्छू एक साथ डंक मार गए हो। वह अचेत सा हो रहा था, मगर अपने आप को संभाला। मधु के शरीर से एक भयानक पिशाच खेल रहा था जिसकी लंबी लंबी जटाएं थी। मुंह के ऊपरी जबड़े से दो सामने के दांत गायब थे। उस गायब दांत वाली जगह से लार की जगह रक्त टपक रहा था। वह वहां से डरते कांपते अभी बढ़ा ही था कि मधु के कमरे का दरवाजा चरमराया। एक बार लगा कि उसके प्राण किसी ने हर लिए हो। तभी मधु आकर एकाएक उसकी बाहें पकड़ ली और बोली, चलिए अंदर चलिए। सुशील कांपते हुए आंखें बंद कर लिया था। क्यों इतने डरे हैं आप, आइए। वह उसे खींचती हुई कमरे में ले गई। सुशील मधु की बजाय कमरे को नजरें फाड़ फाड़ कर देख रहा था। कमरे में उन दोनों के सिवाय कोई नहीं था। चलिए सो जाइए। मधु उसे सुलाकर बत्ती बुझा दी। वह सो तो गया मगर उठा नहीं। उसके शरीर पर एक ठंडी बेलन की तरह कोई चीज घूम रही थी। एकाएक पिशाच ने अट्टास किया। मधु सो चुकी थी और एक बृहत्काय नाग का रूप उसके सामने प्रकट हुआ। पिशाच सुशील की गर्दन में अपना विष उड़ेल दिया। उसी समय मकान के मंडप से एक काला बृहत्काय पक्षी चित्कार करते हुए आंगन लांघते निकला, जो आंगन में लघु शंका के लिए उठी औरत के अंदर सिहरन पैदा कर गया। बड़ा ही डरावना पक्षी था वो। एक भयानक चीख निकली। सुशील की हलक से मधु हड़बड़ा कर उठी, बल्ब जलाई, मगर देर हो चुकी थी। सुशील का चेहरा नीला पड़ गया था। कालूपुर में द्विवेदी जी के घर लोगों का तांता लग रहा था। अभी कल ही तो दुल्हन आई थी और रात में ये घटना हो गई। भाग्य का लेख कौन टाले, मधु फिर विधवा हो गई। कुछ दिन बीत गए, मगर ससुराल में सास ससुर की जहर भरी बातें उसे रास नहीं आई। रोज सास ससुर बस एक ही बात कहते, मेरे बेटे को खा गई ये नागिन। इधर मधु अपने माता पिता के पास आ गई।
ओमकार उपाध्याय जी के पास दयाल जी बैठे थे। वे बोले, सब उसकी लीला है पांडे जी, वहीं पर्वत को राई करत है और राई को पर्वत।
क्या मेरे साथ ही सारी लीलाएं दिखानी है उसे?
पांडे जी ऐसा कहते हुए बिलख पड़े। तभी वहां एक साधु के साथ खूबसूरत लड़का और लड़के का पिता उपस्थित हुए। उन्हें सामने खड़ा देखकर पांडे जी चरपाई छोड़कर खड़े हो गए और बोले,
आए बाबा, आप लोग विराजें।
हम बैठने नहीं, कुछ तय करने आए हैं। साधु बोला।
कहिए बाबा, आप ही कहिए, क्या तय करने आए हैं?
ओमकार उपाध्याय जी बोले, हम आपके यहाँ इस बालक का रिश्ता लेकर आए हैं। ये राधा जी के सुपुत्र हैं देव बाबू। इनकी एक शादी हुई थी, पर बेचारी बहु प्रसव के समय स्वर्ग सिधार गई। हम आपकी बेटी मधु का हाथ मांगने आए हैं। देव बाबू के लिए आपका क्या विचार है? पर हमारी बेटी, हम सब जानते हैं पांडे जी, आज भर का ही मुहूर्त बचा है इन दोनों को प्रणय सूत्र से जुड़ने के लिए। अब ना ना करिए। साधु बोला। तब तक कुछ गांव के लोग भी इकट्ठे हो गए थे। पांडे काका, अब देर ना करो, लग रहा है बाबा आपके मधु का कल्याण कर देंगे। और मधु को मेहंदी महावर सखिया सहेलियां लगाने लगी। सभी खुश थी कि मधु का किसी तरह घर परिवार बस जाए। हलवाई गांव का था, उसे बुलाया गया। पूरी सब्जी मिठाइयाँ बनाने के लिए वह आया और अपना काम शुरू कर दिया। मधु मंडप में बैठकर सोच रही थी कि अब आखिर क्या होगा। तभी लड़का मंडप में आता है और मंत्रोच्चारण के बीच देव और मधु का विवाह संपन्न होता है। औरतें सखियां दूल्हा दुल्हन को जो ही कोहबर की तरफ लेकर चलती हैं, तभी साधु दहाड़ उठता है, ठहरो, ये लड़की पिशाच मोहिनी की कैद में है, हम इसे शुद्ध करके ही कोहबर में भेजेंगे। साधु अपने झोले से एक लोहे की सरिया निकाल कर कहता है, पांडे जी हलवाइयों से कहे इस सरिया को चूल्हे में लाल करके लाए। आखिर ये सब क्यों बाबा? पांडे जी बोले, इसलिए कि पांडे जी आपके बेटी के भीतर पिशाच और उसकी मोहिनी नामिक नागिन घर बनाकर बैठी है। जब तक हम उसे मार नहीं डालेंगे वह दूल्हे को मार डालेगी। वह मधु को अपने कब्जे में ले रखी है। उस पिशाच को मधु का दूल्हा बनाकर आजीवन रखना चाहती है। यह मधु बाल अवस्था से ही प्रभाव में उसके आ चुकी थी। आज इस पिशाच मोहिनी का अंत हमारे हाथों संपन्न होगा। साधु दहाड़ उठा।
हलवाई अंगारे के समान दहकता सरिया लाया। अब मधु को पेट बगल सुलाओ और उसकी पीठ से कपड़े हटा दो, जल्दी मुहूर्त ना निकल जाए। औरतों ने ऐसा ही किया। मधु की पीठ नग्न कर दी गई। साधु अंगारों जैसे सरिया लिए मंत्र बोला, निशंब काम करिया निशंब राम दरिया, लजंग कार थरिया जाले के आसन सरिया। और इतना मंत्र कहते ही साधु ने अंगारे की तरह लाल सरिया मधु के पीठ पर रख दी। एक अजीब चिराधन्य गंध फैल गई और वहां सबको एक चिल्लाती हुई स्वर सुनाई दिया। सबने देखा मधु के पीठ से निकलकर एक काली नागिन फर्श पर दौड़ रही है। सभी हत पर्व थे, उस नागिन को देख रहे थे। तभी साधु दहाड़ उठा, मार डालो, यही है पिशाच मोहिनी। और गांव वालों ने लाठी डंडों से नागिन को मार डाला और मधु की रेत की तरह वीरान निस्तब्ध फुलवारी लहलहा उठी। दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपके साथ भी कोई ऐसी भूतहा घटना घटित हुई हो तो आप हमें आपकी कहानी मेल कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी कहानी हमारे श्रोताओं तक ज़रूर पहुंचे। जल्द ही नई नई कहानियों के साथ आपसे मुलाकात होती रहेंगी। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं।